तो उत्तर प्रदेश में अगर आपकी ट्रैफिक चालान की हैट्रिक लगी तो आप गाड़ी नहीं चला पाएंगे। जी हाँ, पूरी खबर क्या है चलिए विस्तार से आपको बताते हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं india news का डिजिटल प्लेटफॉर्म। और देखिए, उत्तर प्रदेश में अब बार बार यातायात नियमों का उल्लंघन करने वालों की खैर नहीं है। उत्तर प्रदेश की योगी सरकार इसको लेकर अब सख्त होती हुई नजर आ रही है। यातायात नियमों का उल्लंघन के लिए अगर लगातार तीन बार यातायात नियमों का आपने उल्लंघन कर दिया तो आपका लाइसेंस जो है वो निरस्त रद्द हो सकता है। और इतना ही नहीं, लाइसेंस निरस्त होने के बाद भी यातायात नियमों का उल्लंघन करने पर उनके वाहन का पंजीयन निरस्त भी कर दिया जाएगा। इसके साथ ही प्रदेश की योगी सरकार सड़क हादसों में कमी लाने के उद्देश्य से ट्रैफिक रूल्स तोड़ने वालों से सख्ती से अब निपटने की पूरी तैयारी कर चुकी है। मुख्य सचिव दुर्गा शंकर मिश्रा ने प्रदेश के सभी जिलाधिकारियों और मंडलायुक्तों के साथ बैठक की है। तो बैठक में मुख्य सचिव ने कहा है कि ये एक संवेदनशील और महत्वपूर्ण मुद्दा है। इसके साथ ही देखिए, सभी कमिश्नर और डी एम गंभीरता से इस पर काम करेंगे। इसको लेकर तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। मुख्य सचिव ने अधिकारियों को निर्देशित किया है कि सड़क दुर्घटनाओं से प्रभावित व्यक्तियों को समय समय पर उपचार मिल सके, इसका भी ध्यान रखा जाएगा। अब देखिए, मुख्य सचिव दुर्गा शंकर मिश्रा के मुताबिक पंद्रह से इकतीस दिसंबर तक यूपी सड़क सुरक्षा पखवाड़ा चलाया जाएगा और इसका इसका जो मकसद है वो सड़क हादसों में कमी लाना और यातायात नियमों का लोग अच्छे से पालन कर सके, इसको भी सुनिश्चित करना है। अब देखिए, उन्होंने बताया है कि तेज रफ्तार वाहन चला रहे लोगों को अब मानकों के ऊपर जाने का चालान भी किया जाएगा। इतना ही नहीं, तीन बार से अधिक चालान होने पर उनका लाइसेंस भी रद्द हो सकता है। अगर इसके बाद भी चालक नहीं सुधरा तो तीन बार से ज्यादा चालान होने के बाद उसके वाहन का पंजीकरण निरस्त कर दिया जाएगा। बता दें कि अभी उत्तर प्रदेश में लाइसेंस निरस्त करने का ऐसा कोई प्रावधान नहीं है। यूपी में लाइसेंस बनवाने के लिए महीने भर से ज्यादा का समय लगता है और जब इस तरह के रूल्स और रेगुलेशन सरकार की तरफ से लगाए जाएंगे, प्रशासन इस पर सख्ती दिखाएगा, तो कहीं ना कहीं यातायात नियमों का लोग पालन करेंगे और साथ ही साथ सड़क दुर्घटनाओं में भी कमी जरूर आएगी। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें।